Hello guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप लोग? गाइज मैं आज मेरे पास में जितनी भी कुंदन ज्वेलरी है कुछ मैं आप लोगों को वो दिखा देती हूँ और सारी वन बाय वन बहुत अच्छे से करके दिखाऊंगी। जैसे उसके साथ में झुमका है, earrings है, जो भी है। अगर आप लोग ने अभी तक मुझे सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना विद घंटी बेल। अभी मैं आप लोगों को पूरा डिटेल में बताने जा रही हूँ। Welcome back to my channel. कैसे हो आप लोग? गाइज मैं आज आप लोगों को अपनी कुंदन ज्वेलरी है जो मेरे पास में वो आप लोगों को दिखाने जा रही हूँ। बहुत ही प्यारे प्यारे earrings है, मांग टिक्का है, ring है और ये देखो दो सेट है तो दो तरीके के इसमें ये मांग टिक्का है और गले का ये सेट है। देखो आप देख रहे होंगे कितना प्यारा है और एक छोटा है, ये देखिए। तो मैं आप लोगों को दिखाने जा रही हूँ जो भी मेरे पास में ये है, पूरा थोड़ा सा डिटेल में दिखाने जा रही हूँ। और मैं कोशिश करूँगी कि video जितनी छोटी बने इतनी अच्छी रहे। मैं पूरा आपको थोड़ा थोड़ा वन बाय वन दिखा देती हूँ। सबसे पहले मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ ये earrings है जो बहुत ही बेस्ट है। ये देखिए ये दोनों earrings है, इसकी लेंथ आप देख ही रहे होंगे। मेरे पास में जैसे कोई भी गोल्डन वर्क वाली साड़ी है, लहंगा है, उसके साथ में ही वियर करके बहुत ही मस्त लुक देता है, बहुत ही प्यारा लुक देता है, बहुत ही अच्छा लुक देता है। और ऐसा नहीं है कि ये मतलब हैवी नहीं है, हैवी भी है। पीछे वर्क देखो इसका इस तरीके से है और ये जो डिजाइन मतलब लंबाई है इसकी वो इस तरीके से लंबाई है, ये देखिए। तो ये दोनों का बहुत ही अच्छा लुक देने वाला एक तो ये है, ये देखिए ये है, आप देख ही रहे होंगे, बिल्कुल साफ नज़र आ ही रहा होगा क्योंकि मैंने कैमरा इसी तरीके से सेट किया है। दूसरा मैं बता रही हूँ आपको सेम इसी सेट में है, ये झुमका है इसके साथ में, ये देखिए, ये देखिए बहुत ही प्यारा झुमका है। जब भी मैं इसको किसी चीज़ पर वियर करती हूँ तो सभी बहुत अच्छा बोलते हैं। ये देखिए ये ऐसे इस पूरा लटकन है और इसका लेंथ आप देख ही रहे होंगे, अच्छा खासा लेंथ है इसका। दोनों का सेम ही कुंदन यूज़ हो रखा है, सेम कलर है। या तो इसके साथ में मतलब ये वियर कर सकती हूँ या इसके साथ में ये वियर कर सकती हूँ, कुछ भी किसी के भी साथ में वियर कर सकती हूँ। सेम कलर है, सेम डिजाइन है, सेम कुंदन यूज़ हो रखा है, आप देख रहे होंगे। ये झुमका है तो ये भी मुझे बहुत अच्छा लगा तो मैंने सोचा आप लोगों से शेयर करती हूँ, आप लोगों को कैसा लगेगा। और ये है दोनों मांग टिक्का, आप देख रहे हो दोनों मांग टिक्का में हल्का हल्का सा डिजाइनिंग चेंज है। ये देखिए ये इस तरीके से बना हुआ है और ये इस तरीके से बना हुआ है। ये देखिए मैं आपको हाथ में लेके दिखा देती हूँ, ये इस तरीके से है पूरा डिज़ाइन आप देख रहे होंगे। और इसका जो मांग वाला है ये चेन बनी हुई है, यानी इस तरीके से।
ये देखिए इस तरीके से, और ये आप देख रहे होंगे ये इस तरीके से बना हुआ है। इसका चेन जो है ये इस तरीके से कुंदन कुंदन में है और नीचे इसमें थ्री पल्स दिए हुए हैं, ये देखिए, और ये इस तरीके से डिज़ाइन बना हुआ है। तो किसी के भी साथ में कोई भी वियर कर सकते हैं, बहुत ही बेहतरीन लुक देने वाला है। तो मुझे लगा कि मैं आपके साथ में ज्वेलरी कलेक्शन अपना शेयर कर रही हूँ, तो I think मुझे ये भी यूज़ करना चाहिए। ये ring है, इसको किसी भी आ, उसमें वियर कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा लुक देने वाली है ये ring भी। मैं अभी जस्ट इसको अपने थंब पे यूज़ करके दिखाती हूँ इसको कैसे। ये देखिए, ये बहुत ही अच्छी है, बड़ी है, बहुत ही अच्छी लुक देने वाली है। ये गोल्ड में नहीं है, ये गोल्ड की नहीं है, तो ये भी बहुत प्यारा लुक दे रही है इनके साथ में। ये देखिए, आपको साफ नज़र आ ही रहा होगा सारा। तो अब मैं आती हूँ गले के जो पहनने के लिए। ये देखो किस तरीके से इसमें वर्क हो रखा है पूरा, ये देखिए, अब देख ही रहे होंगे। ये थ्री लेयर्स है कुंदन में, बहुत ही अच्छा वर्क हो रखा है। जो इनका पीछे है ये एडजस्टेबल है, आपको कितना लूज़ रखना है कितना टाइट करना है, तो ये तो सबके साथ में रहता ही है। बट ये देखिए आप, वर्क बहुत ही बहुत ही अच्छा लुक देने वाला है। जब भी मैं इसको वियर करती हूँ तो ऑलमोस्ट मुझे सभी पूछते हैं कि ये आपने कहाँ से लिया है, क्योंकि ये सब चीज़ें क्या है कि अपनी जो गोल्ड की ज्वेलरी होती है वो भी फीकी पड़ जाती है इनमें। बहुत ही अच्छा लुक देने वाला है, ये देखिए आप। और स्पेशली नाइट में हो या डे में हो, जहाँ कोई फंक्शन चल रहा है और काफ़ी लाइटिंग रहती है, लाइट्स का जो भी रहता है, तो उसमें तो बहुत ही अच्छा लुक देता है। तो ये देखो कितना प्यारा लग रहा है, ये देखिए। और पीछे से ये जस्ट ऐसा है, पीछे में इसमें कोई ऐसा नहीं है, ये इसी तरीके से है। और अब मैं आपको दिखा देती हूँ ये वाला। तो ये देखिए आप किस तरीके से इसमें, ये इसमें भी एडजस्टेबल है, पीछे में कितना भी आप इसको लूज कितना भी टाइट कर सकते हैं। और ये देखिए इसमें थ्री लेयर्स है, आप देख रहे होंगे। एक लेयर ये इस तरीके से आई हुई है, पर्ल एंड ये कुंदन, एक फिर ओनली पर्ल्स की है और फिर एक कुंदन की है। बहुत ही प्यारा डिज़ाइन है, बहुत ही अच्छा लुक देने वाला है। और मैं इसको कैसे वियर करती हूँ मैं आप लोगों को एक मिनट अभी दिखा देती हूँ। मैं कितनी बार इसको ऐसे वियर कर चुकी हूँ। जितनी भी बार वियर करती हूँ तो इस तरीके से वियर करती हूँ, क्योंकि ये मुझे बहुत अच्छा लगता है और थोड़ा हैवी लुक भी देता है। जैसे आपको कहीं किसी की पार्टी वार्टी में जाना है, किसी की शादी वादी में जाना है, तो ये इस तरीके से हैवी लुक भी देता है, क्योंकि ये क्या है थोड़ा नेक को टच करता है और ये उसके बाद थोड़ा लूज़ रहता है। साड़ी या लहंगे दोनों की ही बातें कर रही हूँ मैं, किसी पे भी आप इसको पहन सकते हैं। ये इतना रहेगा, देखिए इतना आपका फ्रंट रहेगा इतना, तो ये बहुत ही अच्छा लुक देता है। इसके साथ में आप कुछ भी वियर कर सकते हैं, या तो आप झुमका वियर करिए इसके साथ में, ये देखिए, या तो आप मतलब झुमका वियर करिए इसके साथ में, या फिर ये वाला आप वियर करिए इसके साथ में, आप कुछ भी वियर कर सकते हो इसके साथ में। और ये ring वियर करिए, मांग टिक्का कोई भी वियर करिए, जैसे आपकी किसी की भी आ, ऐसा आ, शादी है कि आप ये सब वियर कर सकते हैं लहंगे के साथ में या कैसे भी। ये देखिए। तो गाइज़ आप ज़रूर बताना कि आपको ये video कैसी लगी, ये आपको ज्वेलरी कैसी लगी मेरी। बहुत ही अच्छा लुक देने वाली है और मैंने यही सोचा कि मैं आप लोगों से शेयर ज़रूर करूं, तो मैंने इसीलिए शेयर किया है। तो ज़रूर मुझे बताना आप लोग। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही गाइज़, नेक्स्ट video फिर लेकर आऊँगी आपके ऐसे ही किसी ना किसी चॉइस पर। अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करना डियर।